आप सभी का स्वागत है। आप सभी को जो मैं बताने वाला हूं उसको ध्यान से समझना है और वो प्रोसेस करना है, क्योंकि रिजल्ट के बाद कोई प्रॉब्लम आप सभी को क्रिएट ना हो मार्क्स के रिलेटेड। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, प्रत्येक स्टेट्स के बारे में काउंसलिंग का अपडेट मिलेगा। सबसे पहला पॉइंट, आप सभी ने आंसर की और जो NEET का क्वेश्चन पेपर है उसके साथ मैच कर लिया होगा। तो एक काम और करें आप सभी, और हालांकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने किया होगा, आंसर की और ओ एम आर सीट के साथ भी मैच करें और टैली करें कि एग्जैक्ट बन रहा है या नहीं बन रहा है। कई बार क्या होता है ना कि, अ, एग्जाम सेंटर्स में सर्कल लगाना किसी और ऑप्शंस पे होता है और गलती से किसी और ऑप्शंस पे लग जाता है कई बार, तो दोनों से मैच कर लेना है। मतलब आप सभी को क्या करना है, आंसर की क्वेश्चंस पेपर के साथ मैच करना है, आंसर की आप सभी को ओ एम आर सीट के साथ मैच करना है और O M R sheet recorded response के साथ मैच करना है। मतलब ओ एम आर सीट का रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स आप सभी को चेक करना है, सबसे इंपॉर्टेंट यही होता है। मतलब मैं बताता हूं, जैसे आप सभी लॉगिन करते हैं एप्लीकेशन नंबर पासवर्ड से, तो आप सभी को O M R sheet challenging दिखेगा, उस पर क्लिक करना है। वहां जैसे क्लिक करेंगे तो आप सभी को आपका ओ एम आर सीट दिख जाएगा। उस ओ एम आर सीट्स पे जो आप सभी ने बबल्स लगा रखा है, उस बबल्स का रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स चेक करना है कि जो आपने बबल्स लगा रखा है एनटीए ने सेम वही ऑप्शन दिया है या हो सकता है कई बार कि कुछ गलती किया है। आप सभी को क्या करना है, यहाँ पे देखें ओ एम आर सीट के ऊपर एक challenging O M R sheet show कर रहा होगा, वहां पे जैसे क्लिक करते हैं तो आप सभी का रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स कंप्लीट वहां मिल जाएगा। मतलब आपने जो ओ एम आर सीट्स पे बबल्स लगा रखे हैं वो बबल्स का सभी का ऑप्शंस आपको रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स में मिल जाएगा जो एनटीए ने जारी किया है, और वही एक्चुअल काउंट आपका किया जाएगा। मैं आप सभी को बता रहा हूं आपको क्या करना है। सपोज करें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे उसका ऑप्शन सेकंड होगा, लेकिन गलती से आपने फोर्थ पे एक डॉट लगा दिया और फिर सेकंड पे आपने पूरा कंप्लीट सर्कल किया, तो वो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन कैलकुलेट कई बार नहीं करता है, क्योंकि वहां पे दो बबल्स, एक हल्का सा डॉट और एक कंप्लीट बबल्स शो होता है, तो वहां पे आपको रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स में शायद ना दिखे। तो आपको क्या करना है, अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो मैं बोलूँगा चैलेंज कर दो आप लोग, और चैलेंज में अपना प्रॉब्लम बताओ। जब चैलेंज करने जाएंगे तो प्रॉपर वहाँ पे एक अटैचमेंट भी लगाना होगा। तो अटैचमेंट में क्या करना है, वर्ड पे आप सभी को टाइप करके उसको पीडीएफ बनाकर वहाँ पे अपलोड कर दो और रिक्वेस्ट करो एनटीए से कि सर ये बाय मिस्टेक एक डॉट लग गया है, आप इसको प्लीज़ कैलकुलेट करें। कई बार एनटीए कैलकुलेट कर लेता है, क्योंकि आप जब पेमेंट करके, अ, उसको सबमिट करते हो तो वो एनटीए के नज़र में आपका ओ एम आर सीट आता है और वो आपका कैलकुलेट मार्क्स कर लिया जाएगा। मानो कि आपका 4 नंबर कट रहे हैं, अगर वो मिल जाए रिक्वेस्ट करने से तो मार्क्स बढ़ जाएंगे।
अगर ये चीज़ समझ में नहीं आ रहा है ना तो मुझे मैसेज करें, मैं इस पर सेपरेट एक वीडियो बनाऊंगा, डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, आप सभी समझ में आ जाएगा। तो जो मैंने बताया आप सभी क्रॉस चेक करें। सबसे पहले आंसर की क्वेश्चन पेपर, उसके बाद आंसर की ओ एम आर सीट और फिर ओ एम आर सीट का रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स भी चेक करें आप सभी। आई बस समझ में, बस मुझे आप सभी को यही बताना था।